नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों अब देखिए ठंड जो है वो ख़त्म हो रही है, गर्मी आ चुकी है, उसी के साथ साथ आपके एग्ज़ाम भी जो है वो पास आ रहे हैं। तो बच्चों पिछली क्लास में हम लोगों ने रस कंप्लीट कर लिया था। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो उसके जो लिंक हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, आप वहां से जाके क्लासेस को पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो बच्चों आज जो टॉपिक है वो है अलंकार। पहले मुझे ये बताइए अलंकार होता क्या है? सुशोभित करना, अलंकृत करना, ठीक है, शोभा बढ़ाना, ये अलंकार के क्या है और अर्थ, मतलब अन्य अर्थ हैं, ठीक है। तो देखिए आज का जो हमारा टॉपिक है वो क्या है? अलंकार है, ठीक है। अलंकार का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? आभूषण या गहना, ठीक है, आभूषण या गहना। जब आप ज्वेलरी के दुकान पे जाते हो तो वहां पे लिखा रहता है ना अलंकार, ज्वेलरी शॉप के ज्वेलर्स के जगह पे अलंकार लिखा रहता है, तो उसका अर्थ क्या होता है? आभूषण या गहने से होता है। जिस प्रकार स्त्री के सौंदर्य में, सौंदर्य वृद्धि में आभूषण सहायक होते हैं, कोई स्त्री की सुंदरता कैसे बढ़ती है? जब उसको आप आभूषण पहना दीजिए, अच्छे गहने पहना दीजिए, तो क्या होती है? उसकी सुंदरता और बढ़ जाती है। उसी प्रकार काव्य की शोभा को, ठीक है, कोई कविता है उसकी शोभा बढ़ाने के लिए उसको भी अलंकार दिया जाता है, पहनाया जाता है। शब्दों का अलंकार होता है। जो आभूषण होते हैं वो किसके होते हैं? शब्दों द्वारा बने होते हैं, ठीक है। तो एक शब्द में अगर हम लोग कहें कि अलंकार क्या होते हैं, तो काव्य की शोभा बढ़ाने वाले शब्द को अलंकार कहते हैं, ठीक है। अलंकार को मुख्यतः कितने भागों में बांटा जा सकता है? दो भागों में। अलंकार को कितने भागों में बांटा जा सकता है बच्चों? दो भागों में। पहला क्या है? शब्द अलंकार, और दूसरा क्या है? अर्थ अलंकार। शब्द अलंकार अर्थात शब्द को सुशोभित करना, शब्द को गहना पहनाना। ये समझिए कि किसको सुधारना, शब्द को। क्या कह रहा है? शब्द पर आश्रित अलंकार, अर्थात किस पे गहना पहनाना? शब्द पे, ठीक है। इसके अंतर्गत कितने आते हैं? इसके अंतर्गत कितने अलंकार आते हैं? अनुप्रास, यमक और श्लेष, ठीक है। शब्द अलंकार के अंतर्गत कितने अलंकार पाए जाते हैं? अनुप्रास, यमक और श्लेष, ठीक है। एक एक करके समझेंगे हम लोग। उसके बाद अर्थ अलंकार क्या है बच्चों? वे अलंकार किस पे आश्रित हो? अर्थ पर, यानी आभूषण किस पे पहनाया जाए? अर्थ पर। उसके अंतर्गत कितने होते हैं? चार होते हैं। कौन कौन से? उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा और अतिशयोक्ति। कितने होते हैं? चार होते हैं अर्थ अलंकार, उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा और अतिशयोक्ति। वही शब्द अलंकार कितने होते हैं? तीन होते हैं, अनुप्रास, यमक और श्लेष। एग्जाम में पूछ देता है कि शब्द अलंकार के कितने भेद हैं और अर्थ अलंकार के कितने भेद होते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं, पहले समझते हैं शब्द अलंकार। क्या पढ़ते हैं? शब्द अलंकार।
वे आभूषण, वे वे आ, ऐसे शब्द जो शब्दों को क्या करे, शब्दों को शोभित करे, उसको हम लोग क्या कहेंगे? शब्द अलंकार कहेंगे। ठीक है, तो पहला क्या है बच्चों? अनुप्रास है। ठीक है, अनुप्रास शब्द का पहले अर्थ समझते क्या है। अनुप्रास किससे मिलके बना है? अनु तथा प्रास। अनु तथा प्रास शब्दों से मिलकर क्या बना है? अनुप्रास बना है, जिसका अर्थ होता है, अनु का अर्थ क्या होता है? बार बार, प्रास का क्या होता है? वर्ण। यानी जो वर्ण क्या हो, बार बार आए, वर्णों की आवृत्ति बार बार होती है। किसमें? अनुप्रास अलंकार में। वर्णों की आवृत्ति बार बार होती है किसमें? अनुप्रास अलंकार में। देखिए क्या है, जहां वर्णों की आवृत्ति बार बार होती है वहां कौन सा अलंकार कहलाएगा बच्चों? अनुप्रास अलंकार कहलाएगा। ठीक है, क्योंकि इसका अर्थ ही है अनु बार बार, प्रास अर्थात क्या है? वर्ण। देखिए जैसे उदाहरण देखिए क्या है, तरन तनुजा टट तमाल तरवर बहु छाए। यहाँ पे क्या हो रहा है बच्चों, कौन सा वर्ण है? त है। किसकी आवृत्ति बार बार हो रही है? त वर्ण की आवृत्ति बार बार हो रही है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, एग्जाम्पल है, एग्जाम में पूछता है, ये दे देगा, पूछेगा इसमें कौन सा अलंकार है, अलंकार की पहचान करिए। ठीक है, तो क्या है, किसकी आवृत्ति बार बार हो रही है? त वर्ण की आवृत्ति बार बार हो रही है। देखिए यहाँ है ना, तरन तनु तरन तनुजा टट तमाल तरुवर बहु छाए, त वर्ण की आवृत्ति बार बार हो रही है। ठीक है, अब अनुप्रास अलंकार के भी कुछ भेद हैं। देखिए क्या है, पहला क्या है, छेका अनुप्रास। छेका अनुप्रास अलंकार। ठीक है, क्या है इसमें, किसी पंक्ति में एक से अधिक अक्षर का बार बार आना, अर्थात जो जो अक्षर हैं वो एक से अधिक होंगे, उनकी आवृत्ति क्या हो, बार बार हो। जैसे रिझी रिझी रहसी रहसी हंसी हंसी उठे, सांसें भरी आंसू भरी कहत दई दई। अब इसमें देखिए क्या है, एक से अधिक अक्षर हैं। देखिए कैसे, क्या है, री है, री है, री की आवृत्ति र है, एक अक्षर हुआ, झ है, दो अक्षर हुआ, स है, तीन अक्षर हुआ, ई ई क्या है, पांच, मतलब एक से अधिक अक्षर हैं और उनकी आवृत्ति क्या हो रही है, बार बार। ठीक है, तो वो क्या कहलाएगा बच्चों, छेका अनुप्रास कहलाएगा। अर्थात ट्रिक क्या है, जब किसी पंक्ति में एक से अधिक अक्षर आए और उन अक्षरों की आवृत्ति बार बार हो तो वो क्या कहलाएगा, छेका अनुप्रास अलंकार कहलाएगा।
देखिए है ना यहाँ पे र र ये एक अक्षर हो गया, झ झ ये दूसरा अक्षर हो गया, स स तीसरा, वहीं पे ई ई क्या है चौथा। इनका क्या हो रहा है, आवृत्ति बार बार आ रही है, तो परिभाषा यहाँ पे क्या है, स्पष्ट बैठ रहा है। उसके बाद दूसरी पंक्ति देखिए, ये आप लोग बचपन में सुने होंगे, नानी तेरी मोरनी को मोर ले गए, बाकी जो बचे काले चोर ले गए। ये हम लोग क्या है बचपन में हम लोग पढ़ते थे, ठीक है, अभी भी छोटे बच्चे जो हैं वो देखते हैं। तो इसमें क्या है, इसमें कौन सा अनुप्रास है बच्चों, छह का अनुप्रास है। कैसे देखिए, यहाँ पे न अक्षर जो है उसकी आवृत्ति क्या है, उसकी इसकी आवृत्ति क्या है, बार बार हो रही है, न की हो रही है, र की हो रही है, ठीक है, ल की है, यानी एक से अधिक अक्षर है और उनकी आवृत्ति बार बार हो रही है। आवृत्ति मतलब अर्थात वो बार बार आ रहे हैं, है ना। यहाँ पे क अक्षर भी है, यानी एक से अधिक अक्षरों का आना क्या कहलाएगा बच्चों, छेका अनुप्रास अलंकार कहलाएगा, ठीक है। दूसरा भेद क्या है अनुप्रास अलंकार का, वृत्तानुप्रास अलंकार। क्या है इसमें, किसी पंक्ति में एक अक्षर का बार बार आना। अब देखिए छेका अनुप्रास अलंकार में क्या था, एक से अधिक अक्षर जो है वो बार बार आ रहे थे। वहीं वृत्तानुप्रास में क्या है, एक ही अक्षर आएगा लेकिन बार बार आएगा, कोई अलग और अक्षर इसमें ऐड नहीं होंगे, एक ही अक्षर की आवृत्ति बार बार होगी। फिर से समझिए, छेका अनुप्रास और वृत्तानुप्रास में आप लोग हमेशा कंफ्यूज रहेंगे, तो कंफ्यूज नहीं होना है, बस इतना याद रखना है। छेका, छेका अर्थात छेका मतलब छह से ज्यादा, ये आप ऐसे याद कर सकते हैं। छेका, छह क्या है, एक साथ छह जुड़े हुए, यानी अक्षर जो है वो छह या उससे अधिक या उससे ज्यादा हो सकते हैं, एक नहीं हो सकता। वृत्तानुप्रास क्या, वृत्त एक ही होता है, वृत्त गोला एक ही होता है, इससे आप याद रखिए क्या है, एक ही अक्षर की आवृत्ति बार बार होगी। छेका में एक से अधिक अक्षर होंगे, उनकी आवृत्ति बार बार होगी। वृत्तिया में एक ही अक्षर होंगे, उनकी आवृत्ति बार बार होगी। अब देखिए कैसे, ये गाना है ना, चंदन सा बदन चंचल चितवन। अब इसमें क्या बच्चों, च जो है, च अक्षर, इसकी क्या है आवृत्ति बार बार हो रही है, है ना। चंदन सा बदन चंचल चितवन। अब आप क्या करोगे, इस आप ये पूरा नहीं लोगे ना, केवल एक, एक शब्द का एक अक्षर लोगे, ठीक है। तो क्या है, आ रहा है, एक से अधिक बार आ रहा है, क्या च च च, तो ये कौन सा अनुप्रास हुआ, वृत्तानुप्रास अलंकार हुआ। आया बात समय में छेका क्यों नहीं होगा, क्योंकि द तो है लेकिन क्या है, द है यहाँ पे क्या हो रहा है, एक ही में है, च को हम लोगों ने ले लिया है तो द को कैसे लेंगे, आया बात समझ में। चलिए।
दूसरा क्या है? सपने सुनहले मन भाए। अब इसमें बताइए क्या है, किसकी आवृत्ति हो रही है, किस अक्षर की? स अक्षर की। वेरी गुड, स अक्षर की आवृत्ति बार बार हो रही है, दो बार हुई है, तो ये कौन सा अलंकार होगा बच्चों? ये वृत्तानुप्रास अलंकार होगा। ठीक है, अब चलते हैं लाटानुप्रास अलंकार क्या होता है? किसी पंक्ति में एक शब्द का बार बार आना, केवल एक शब्द का बार बार। अभी तक क्या हो रहा था, अक्षर आ रहे थे, अब क्या है लाटानुप्रास में क्या है, शब्द जो है वो बार बार आएंगे। क्या है लाटा, लाटानुप्रास में क्या है, एक ही शब्द जो है वो बार बार आएंगे। देखिए कैसे, आदमी हूं आदमी से प्यार करता हूं, आदमी आदमी एक ही शब्द है, बार बार आ रहा है, किसमें? लाटानुप्रास में। वहीं छेका में क्या था, छह या छह से अधिक या छह से कम अक्षर आएंगे, एक अक्षर नहीं होंगे। वहीं वृत्त्या में क्या है, एक ही अक्षर की आवृत्ति बार बार होगी। क्लियर हो गया? देखिए दूसरी पंक्ति क्या है, तेग बहादुर, हाँ वही थे गुरु पदवी के पात्र समर्थ। तेग बहादुर, हाँ वही थे गुरु पदवी थी जिनके अर्थ। अब यहाँ पे क्या है, क्या बोलना लाटानुप्रास में, एक शब्द की आवृत्ति बार बार हो। आदमी एक शब्द, दूसरा क्या है ये दूसरा शब्द, यानी एक ही शब्द की आवृत्ति क्या हो रही है बार बार, यानी वो एक ही शब्द बार बार आ रहा है। यहाँ क्या है, गुरु तेग बहादुर, तेग बहादुर, गुरु पदवी, गुरु पदवी, क्या है, एक ही शब्द जो है वो बार बार रिपीट हो रहे हैं। ठीक है, चले उसके बाद क्या है, अन्यानुप्रास। इसमें क्या है, किसी पंक्ति में अंतिम अक्षरों में समानता हो। अभी तक हम लोग क्या देख रहे हैं, या तो एक अक्षर की आवृत्ति बार बार हो रही है, एक ही अक्षर बार बार आ रहा है, या हम लोग देख रहे थे कि एक से अधिक अक्षर जो है वो बार बार आ रहे थे, या शब्द जो है वो एक ही शब्द बार बार आ रहे थे। लेकिन अन्यानुप्रास में क्या है बच्चों कि अंतिम अक्षर जो है उनमें समानता हो, पंक्ति के अंतिम अक्षरों में अगर समान समानता हो तो वो क्या कहलाएगा, अन्यानुप्रास कहलाएगा। देखिए कैसे, मांगी नाव न केव तू आना, कहिए तुम्हारा मरमू न जाना। मांगी नाव न केव तू आना, कही तुम्हारा मरमू न जाना। ना है, अंतिम अक्षर क्या है, अंतिम अक्षरों में समानता है, तो ये कौन सा अलंकार कहलाएगा, अन्यानुप्रास अलंकार कहलाएगा। ठीक है, अब ये दूसरा देखिए गाना है ना, चौदहवीं का चांद हो या आफताब हो, जो भी हो तुम खुदा की कसम लाजवाब हो। क्या हो रहा है, अंतिम अक्षर क्या है, अंतिम अक्षरों में क्या है, समानता है, तो ये कौन सा अलंकार होगा, अन्यानुप्रास अलंकार कहलाएगा। क्लियर हो गया? देखिए जब किसी पंक्ति में अंतिम अक्षर में समानता हो तो क्या होगा, अन्यानुप्रास कहलाएगा। लाटा में क्या होगा, एक ही शब्द जो है वो बार बार हो, शब्द याद रखिएगा, शब्द किसमें, लाटा में। वहीं छेका में क्या है, एक से अधिक जो है वो वर्ण अक्षर आएंगे। वहीं वृत्तिया में क्या है, एक ही अक्षर बार बार आएगा। क्लियर हुआ? अब देखिए श्रुत्यानुप्रास अलंकार क्या है, ध्यान से समझिएगा, श्रुत्यानुप्रास अलंकार क्या है? जब पंक्ति में एक ही वर्ग, वर्ग क्या थे, चल जाइए वर्णमाला में, वर्ग क्या था? क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग, था वर्ग। तो इसमें ये है कि श्रुत्यानुप्रास में है बच्चों कि जब पंक्ति में एक ही वर्ग के वर्णों की आवृत्ति बार बार हो, अर्थात क वर्ग है, ठीक है, तो क वर्ग से जुड़े हुए वर्णों की क्या हो, जैसे इसमें क्या आएगा, ख ख रहता है, ख वर्ण, ग, ग, घ, अंग, अर्थात कि इनसे जुड़े हुए वर्णों की क्या हो, आवृत्ति हो, तो वो क्या कहलाएगा बच्चों, श्रुतानुप्रास कहलाएगा। जैसे ये देखिए एग्जाम्पल देखिए क्या है, दीनानाथ था थे, दीनानाथ थे, सॉरी ये, ये मिस प्रिंट है, इसको सही कर लीजिएगा। दीनांत थे दीनानाथ डूबते, रधे सधेनु आते गृह ग्वाल बाल थे। अब देखिए इसमें क्या है, क्या मिल रहा है, किस, देखिए पहले समझिए क्या क्या है। न है, ठीक है, न है, द है, ठीक, त है, ठीक है, उसके बाद ध है, यानी कौन सा वर्ग आ रहा बच्चों, त वर्ग आ रहा है। क्या है त वर्ग में, क्या क्या है, त, थ, द, ध, न है। यहाँ पे त है, ठीक है, थ है, द है, ध है और न है। एक ही वर्ग के क्या है, एक ही वर्ग के वर्णों की आवृत्ति हो रही है, तो ये कौन सा अलंकार कह, कहलाएगा, श्रुत्यानु अनुप्रास अलंकार कहलाएगा। देखिए क्या है, यहाँ पर त वर्ग के वर्ण बार बार आ रहे हैं, जैसे त, थ, द, ध, न है, न है त वर्ग का ही है, थ है त वर्ग का है, द है, उसके बाद ध है और न है, क्या है, एक ही वर्ग के हैं। तो एक ही वर्ग के वर्णों की अगर आवृत्ति हो तो वो क्या कहलाएगा बच्चों, श्रुत्यानुप्रास अलंकार कहलाएगा। आया बात समझ में? बस ये याद रखना है, ये थोड़ा डिफिकल्ट है, इसको बस याद रखने का। श्रुत्या सुनने से है, सुनने से है, इससे आप कैसे याद करोगे ट्रिक से? श्रुत्यानुप्रास यानी सुनने से है, अर्थात सुनना किससे जाता है, ध्वनियों को सुना जाता है, ध्वनि किससे जुड़ी हुई है, वर्णमाला से जुड़ी हुई है। अर्थात इसको पहचानेंगे कैसे, जब एक ही जब एक ही वर्ग के वर्णों की आवृत्ति हो तो वहां क्या कहलाएगा बच्चों, श्रुत्यानुप्रास अलंकार कहलाएगा। Very good. अब इसमें क्या, अन्य अनुप्रास में अन्य, अ से अन्य, अ से अंतिम, ऐसे याद रखिए, अ से अन्य, अ से अंतिम, यानी अंतिम अक्षरों में क्या हो, समानता हो। छेका को आपको बता ही दिए, वृत्ता को बता ही दिए, लाटा को तो बता ही दिए, बहुत ईजी है, बहुत ही ईजी। चलिए पहले इनको समझ लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। पहले अनुप्रास अच्छे से समझ लीजिए क्या है। छह का अनुपात छह, याद रखिए छह यानी एक से अधिक क्या हो, अक्षर हो। छह है, छह क्या है, एक से अधिक है। सिक्स क्या है, एक से अधिक है। तो एक से अधिक अक्षरों की आवृत्ति बार बार हो तो वो क्या कहलाएगा, छह का अनुप्रास कहलाएगा।
वृत्तानुप्रास क्या है? वृत्त एक ही होता है, यानी इसमें क्या है, वृत्त जो है वो एक ही होता है, ठीक है, तो इसमें एक ही अक्षर रहेंगे, उनकी आवृत्ति बार बार होगी वृत्तानुप्रास में। लाटा, लाटा को कैसे याद कर सकते हैं? लाटा में क्या है, नाम से ही आप ले लीजिए, लाटा क्या होगा, जिसमें एक शब्द जो है वो बार बार आए वो क्या कहलाएगा, लाटा कहलाएगा। वहीं अन्य, अ से अन्य और अ से अंतिम, ऐसे आप याद रख सकते हैं। अर्थात अंतिम अक्षरों में क्या हो, समानता हो, वो क्या कहलाएगा, अन्य अनुप्रास कहलाएगा। वहीं श्रुत्या में हम आपसे क्या बोलते हैं, श्रुत, श्रुत से सुनना, ठीक है, अर्थात ध्वनि, ध्वनि किससे जुड़ा हुआ है, वर्णमाला से जुड़ा है। और वर्णमाला में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, वर्ग पढ़ा था, अर्थात जिसमें वर्ग की आवृत्ति, जिसमें वर्ग के वर्णों की आवृत्ति हो वो क्या कहलाएगा, श्रुत्यानुप्रास अलंकार कहलाएगा। आई बात समझ में? आप इसको पढ़ेंगे क्लियर हो जाएगा। जब बच्चों कोई चीज़ आपको टफ लगे, नहीं समझ में आए, तो आप क्या करो, की पॉइंट उठाओ कि किस तरीके से किसको रिलेट करके हम पढ़ सकते हैं। बहुत फिर इजी हो जाए, कितनी इजी हो गई। अ से अन्य, अ से अंतिम, श्रुत्या से सुनना, सुनना क्या है, ध्वनि है, ध्वनि किससे जुड़ा है, वर्णमाला से जुड़ा है, वर्णमाला से जुड़ा है, अर्थात इसमें क्या होगा, वर्ण होंगे, वर्ण में क्या वर्ग आते हैं, तो जिसमें वर्ग एक ही वर्ग के वर्ण बार बार आए, श्रुत्यानुप्रास कहलाएगा। ठीक, चलिए उसके बाद दूसरा क्या है, शब्द अलंकार का दूसरा उदाहरण क्या है, यमक अलंकार। यमक क्या है, जहां कोई शब्द, याद रखिएगा अनुप्रास में वर्णों की आवृत्ति बात हो रही थी, अनुप्रास अलंकार में वर्णों या अक्षरों की क्या हो रही थी, आवृत्ति की बात हो रही थी, वहीं पे यमक अलंकार क्या कह रहा है, जहां कोई शब्द, कोई शब्द है एक से अधिक बार प्रयोग हो तथा उसके अर्थ अलग-अलग हो, ठीक है, अर्थात एक ही शब्द हो, ठीक है, शब्द क्या है वो एक से अधिक हो लेकिन उसके अर्थ क्या है, अलग अलग हो, अर्थ भी अलग हो और शब्द भी जो है वो एक से अधिक बार प्रयोग करे, वो क्या कहलाएंगे, यमक कहला, यमक अलंकार कहलाएंगे। अभी नहीं समझ में आया, जब हम आपको एग्जाम्पल कराएंगे आप समझ जाओगे। क्या कह रहा है, ट्रिक क्या है, जब पंक्ति में कोई शब्द एक से अधिक बार आए, देखिए क्या है उदाहरण, देखिए आपको समझ में आ जाएगा। बहुत ही बहुत ही पसंदीदा एग्जाम्पल, ठीक है, जब यमक अलंकार की बात होती है ये एग्जाम्पल ना आए, ये दोनों बात ही नहीं होती। यमक अलंकार के एग्जाम्पल में हमेशा ये दोनों उदाहरण लिए जाते हैं। देखिए क्या है, कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय, अर्थात यहाँ पे दो शब्द हैं, कनक कनक, कनक।
ठीक, कनक, अर्थात एक से अधिक शब्द हुए, एक से अधिक शब्द हुए। अब अर्थ देखिए इनका अलग होगा। कनक धतूरा, आप सुने होंगे एक जहर होता है, विष होता है, धतूरा पौधा होता है जिससे जहर निकलता है। एक कनक का अर्थ होता है सोना, तो रांचो जिसके आभूषण बनते हैं सोना। तो क्या है, कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय। दोनों क्या है, दोनों दोनों की अगर मात्रा सौ गुनी कर दी जाए तो ये वो जहर के समान होता है। अर्थात किसी स्त्री को सोने से भर दिया जाए तो क्या होता है, उसका माथा फिर जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि औरतों को क्या है, आभूषण जो है वो बहुत प्रिय होते हैं। वैसे ही अगर धतूरा की मात्रा अधिक बढ़ा दी जाए तो वो भी किसके, जहर के समान हो जाता है। समझ में आया? यानी कि अर्थात शब्द जो है, शब्द की आवृत्ति दो बार हो रही है और उसके अर्थ भी क्या है, अलग अलग हैं। अब देखिए यहाँ पे तीन बेर खाती ते वे तीन बेर खाती, अर्थात बेर किस शब्द की आवृत्ति हो रही है बच्चों? बेर शब्द की आवृत्ति बार बार हो रही है। एक से अधिक शब्द है, एक एक बेर है, एक क्या है, बैर, बेर है, दोनों बेर हैं, दोनों शब्द की आवृत्ति, लेकिन इसका अर्थ क्या है, फल से है। फल बैर जो हम लोग खाते हैं, बैर अभी ठंड के मौसम में ये फल बहुत दिखता है। और एक क्या है, पहर, पहर अर्थात समय। इसमें क्या कह रहा है पंक्ति में बच्चों, कह रहा है तीन बेर खाती ते वे तीन बेर खाती, अर्थात वो इस पंक्ति में कहा जा रहा है कि बैर का जो फल है उसको तीन बार तीन पहर में खाया जा रहा है। बैर क्या है, एक ही शब्द है, उसकी आवृत्ति बार बार हो रही है, लेकिन अर्थ क्या है, अलग अलग है। एक बेर का अर्थ है फल और एक बेर का अर्थ क्या है, किससे, पहर या समय से। तीसरा क्या है, ये अधिकतर आप लोग गाना सुने होंगे, सजना है मुझे सजना के लिए, सजना है मुझे सजना के लिए। अब यहाँ पे किसकी आवृत्ति बार बार हो रही है, किस शब्द की बच्चों, यहाँ पे हो रही है सजना शब्द की, ठीक है। एक सजना का अर्थ होता है संवरना, तैयार होना। एक सजना का अर्थ होता है प्रियतम या पति, ठीक है, प्रियतम या पति। अर्थात इसमें यह है कि मुझे तैयार होना है अपने प्रियतम के लिए, अपने पति के लिए। एक सजना का अर्थ है सवरना, दूसरे सजना का अर्थ है प्रियतम या पति। आई बात समझ में? शब्द जो है वो एक से अधिक बार प्रयोग हो रहे हैं और उनके अर्थ भी क्या है, अलग अलग हैं। तो ये क्या कहलाएंगे, यमक अलंकार कहलाएंगे। जहां शब्द जो है वो एक से अधिक बार प्रयोग हो और उनके अर्थ अलग हो, वे क्या कहलाएंगे, यमक अलंकार कहलाएंगे। वहीं पे श्लेष अलंकार क्या है, श्लेष अलंकार देखिए, जब किसी शब्द का प्रयोग एक ही बार होता है, अब समझिए यमक और श्लेष में बहुत कंफ्यूजन है। यमक में क्या है, शब्द जो है वो बार बार आते हैं, एक से अधिक बार आते हैं, लेकिन श्लेष में क्या है, एक ही बार शब्द आता है। ठीक है, यमक में क्या था बच्चों, यमक में क्या था, शब्द एक से अधिक बार आए, ठीक है, ठीक। और श्लेष में क्या है बच्चों, श्लेष अलंकार में क्या है, केवल एक शब्द आए। श्लेष अलंकार में क्या होगा, केवल एक एक शब्द, केवल एक शब्द जो है बार बार आए, बस ये अंतर है। बाकी यमक में क्या है, शब्द जो है वो एक से अधिक बार आते हैं, अधिक बार आते हैं, ठीक है, लेकिन अर्थ जो है वो अलग अलग होते हैं दोनों के। वहीं पे श्लेष में क्या है, एक ही शब्द होते हैं और उसके अर्थ क्या है, अलग होते हैं। बस कंफ्यूजन कहाँ होती है, शब्दों के हेरफेर में। यमक में एक से अधिक शब्द होते हैं, श्लेष में केवल एक ही शब्द होता है। देखिए कैसे क्या है, जब किसी शब्द का प्रयोग एक ही बार होता है किंतु उसके अर्थ अलग अलग होते हैं, वहां श्लेष अलंकार होता है। फिर क्या है, जब पंक्ति में सभी शब्द अलग अलग हों, देखिए कैसे, सॉरी इसको मिटाएंगे नहीं, आप इसको लिख लीजिएगा, ऐसे नोट डाउन कर लेंगे, आपके लिए बहुत आसानी रहेगी। क्या है, चरण धरत चिंता करत भावत नींद न शोर, सुबरन को ढूंढत फिरत कवि कामी और चोर। देखिए यहाँ सुबरन ये शब्द है, सुबरन, इसका अर्थ होता है बच्चों, देखिए ये सुबरन है कवि के लिए, कवि के लिए यहाँ क्या है, कवि, कवि के लिए सुबरन का अर्थ क्या हो जाएगा, अच्छे वर्ण से। वहीं कामी यानी व्यभिचारी, ठीक है, उसका अर्थ क्या किससे हो जाएगा, अच्छे रंग रूप से। वहीं चोर क्या है, चोर का किससे हो जाएगा, आभूषण से। सुबरन एक ही एक ही शब्द है, लेकिन ये कवि, कामी और चोर के लिए अलग अलग अर्थ प्रकट कर रहा है। ठीक है, आई बात समझ में। सुबरन क्या है, एक ही शब्द है, लेकिन यहाँ तीनों के लिए वो अलग अलग अर्थ प्रकट कर रहा है। जैसे चरण धरत चिंता करत भावत नींद नसोर, अर्थात जो कवि हैं, कामी हैं, चोर हैं, वो चिंता के कारण क्या है, सो नहीं पा रहे हैं। क्यों, किस सुबरन को ढूंढ रहे हैं, किसको, अच्छे वर्ण को। कवि क्या चाहता है, अच्छे वर्ण मिले ताकि वो अपनी कविता को लिख पाए। कामी क्या चाहता है, अच्छे व्यभिचारी क्या चा, क्या चाहती है व्यभिचारी स्त्री कि उसको अच्छा पति मिले, अच्छा रंग रूप उसको मिले। वहीं चोर क्या चाहता है, उसको आभूषण मिले। आई बात समझ में। सुबरन एक सुबरन है तीनों के लिए अलग अलग अर्थ प्रकट कर रहा है। वहीं दूसरी पंक्ति देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जो उदाहरण है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या कह रहा है, ये रहीम दास की पंक्ति है। क्या है, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानस चून। यही देखिए मिसप्रिंट है, इसको हटा दीजिएगा, यहाँ तक है, ठीक है। क्या कह रहा है पंक्ति कि रहीम रहीम जी कह रहे हैं कि जो पानी है, पानी का अर्थ इसमें मोती, मानस और चून के लिए अलग अलग अर्थ प्रकट करेगा। कैसे देखिए, पानी पानी अगर सीप पे पड़ता है तो क्या बन जाता है, मोती, मोती बन जाता है, आभूषण बन जाता है। वहीं पानी क्या है, मानस से जुड़ा है तो उसका अर्थ किसमें हो जाएगा, लज्जा में, ठीक है। हम लोग इसे लेते हैं ना, माना, ये पानी का अर्थ मानस में मनुष्य से कैसे कैसे लेते हैं, प्रभावशाली, ठीक है। या इसका एक आप ले सकते हैं कि उसकी प्रतिष्ठा, पानी क्या है मनुष्य के लिए उसके अर्थ में प्रयोग होगा पानी का। हम लोग नहीं कहते पानी पानी उतर गया अर्थात प्रतिष्ठा गिर गई, ये कहावत है ना। तो यहाँ पे जो पानी है उसका मोती के लिए क्या होगा, अगर सीप में गिरता है तो वो मोती बन जाता है, अगर मानस से, अगर अगर मनुष्य के में अर्थ हो तो ये प्रतिष्ठा से है, वहीं अगर जल में मिले तो चूना बन जा, चूना में मिले तो वो जल बन जाता है। देखते हो ना, पानी पानी हो जाता है। वही है कि रहीमा रहीम जी कहते हैं कि जो पानी है उसके गुण जो है वो अलग अलग हैं। अगर वो सीप में गिरता है तो मोती बन जाता है, अगर मनुष्य के और मनुष्य से गिर जाए तो वो उसकी प्रतिष्ठा गिर जाती है, कहावत है, और चूना में मिले तो वो जल बन जाता है, ठीक है। तो यानी कि पानी क्या है, एक ही शब्द है लेकिन इसका अर्थ तीनों के लिए अलग अलग है। वहीं पहली पंक्ति में क्या था, सुब्रन शब्द एक ही था लेकिन उसका अर्थ तीनों के लिए अलग अलग था। तो परिभाषा हमारी क्या करी थी कि शब्द का प्रयोग एक ही बार हो लेकिन उसके अर्थ अलग अलग होते हैं। क्लियर हो गया? चलिए, ये बाकी के ये रहे हमारे शब्द अलंकार, अर्थ अलंकार नेक्स्ट क्लास में समझेंगे। उसके बाद और भी अलंकार हैं जिनको हम लोग डिटेल में पढ़ते हुए चलेंगे। ये इंपॉर्टेंट है, ये जो है आपको पूछ देता है, कैसे आपको दे देगा, पंक्ति देगा, इसमें बेकायदे पंक्ति देगा और आपसे अलंकार पूछेगा। तो इसको बहुत अच्छे से पढ़िए। नेक्स्ट क्लास में हम लोग एक बार इसको रिवीजन कर लेंगे शॉर्ट में, उसके बाद अपनी क्लासेस शुरू करेंगे, ठीक है बच्चों। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास में हम लोग अर्थ अलंकार देखेंगे और बा, बाकी बचे हुए अलंकार को समझेंगे। तब तक अपना ख्याल रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।